नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। BBOS ने 10वीं और 12वीं परीक्षा के लिए आधार नंबर का सत्यापन किया अनिवार्य। बिहार को आज मिली दूसरी वंदे भारत ट्रेन। टाटा मोटर्स में काम करने के साथ डिप्लोमा कोर्स करने का सुनहरा मौका। दुर्गा पूजा पर यात्रियों की सुविधा के लिए रेलवे चलाएगी स्पेशल ट्रेन। मौसम विभाग ने बताया बिहार में कब से साफ होगा मौसम। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। BBOS ने 10वीं और 12वीं परीक्षा के लिए आधार नंबर का सत्यापन किया अनिवार्य। अगर आप भी बिहार मुक्त विद्यालय शिक्षण एवं परीक्षा बोर्ड से 10वीं और 12वीं की परीक्षा देने वाले हैं तो यह खबर आपके लिए है। दरअसल बिहार मुक्त विद्यालय शिक्षण एवं परीक्षा बोर्ड के द्वारा 10वीं और 12वीं परीक्षा के लिए आधार नंबर का सत्यापन कराना अनिवार्य कर दिया गया है। यानी कि अब छात्रों को परीक्षा फॉर्म भरने के लिए पहले आधार सत्यापन करवाना जरूरी होगा। इसके बाद ही वे छात्र परीक्षा में शामिल हो पाएंगे। बता दें कि नए नियम की शुरुआत दिसंबर 2022 की 12वीं बोर्ड परीक्षा से की गई है, जो कि अगले माह आयोजित होने वाली है। मालूम हो कि परीक्षा में शामिल होने के लिए कुल इक्कीस हजार नौ सौ इक्यासी परीक्षार्थियों के द्वारा ऑनलाइन आवेदन किया गया है, जिनमें से अब तक बारह हजार नौ सौ अस्सी परीक्षार्थियों का आधार नंबर का सत्यापन करवा दिया गया है। बता दें कि इस बारे में BBOS के मुख्य कार्यकारी पदाधिकारी ओम प्रकाश यादव के द्वारा बताया गया है कि आधार सत्यापन करने का मकसद फर्जी छात्र या छात्रा को पकड़ना है। बिहार माध्यमिक शिक्षक संघ ने सीएम नीतीश से की ये मांग। बिहार माध्यमिक शिक्षक संघ के अध्यक्ष रघुवंश प्रसाद सिंह, उपाध्यक्ष डॉक्टर सुरेश प्रसाद राय एवं महासचिव सह पूर्व सांसद शत्रुघ्न प्रसाद सिंह के द्वारा बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को एक पत्र लिख उनके सामने अपनी मांग रखी गई है। उन्होंने पत्र के जरिए कहा है कि 2 अक्टूबर 1980 को तत्कालीन मुख्यमंत्री डॉक्टर जगन्नाथ मिश्रा की सरकार के द्वारा खानगी माध्यमिक विद्यालयों को बिना किसी शर्त के सरकारी कारण कर उन्हें पूरे देश में शिक्षकों के सम्मान का गौरव प्राप्त किया था। ऐसे में आपसे अनुरोध करते हैं कि सितंबर माह समाप्ति की ओर अग्रसर है। पिछले माह 15 अगस्त को ऐतिहासिक गांधी मैदान में आपने भी शिक्षकों की मांग पर सदिच्छा का इजहार किया है। इसलिए एक बार फिर वक्त ने आपको मौका दिया है कि 2 अक्टूबर 2023 को नियोजित शिक्षकों को राज्य करने के दर्जा का श्रेय आप प्राप्त करें। इसके अलावा 11 जुलाई को अनशन और प्रदर्शन में भाग लेने वाले प्राथमिक से माध्यमिक एवं उच्च माध्यमिक तक के शिक्षकों के विरुद्ध की जा रही निलंबन की कार्रवाई का आदेश को भी वापस करा दे और उनके स्थगित वेतन के भुगतान को आदेश दे दे। टाटा मोटर्स में काम करने के साथ डिप्लोमा कोर्स करने का सुनहरा मौका। अगर आप भी टाटा मोटर्स में काम करने की इच्छा रखते हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि बेगूसराय नियोजन पदाधिकारी राणा अमितेश के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार 27 सितंबर को बेगूसराय में टाटा मोटर्स जमशेदपुर की ओर से नौकरी दी जाएगी और साथ ही 2 साल का डिप्लोमा कोर्स भी कराया जाएगा और फिर सैलरी में बढ़ोतरी की जाएगी। दरअसल 27 सितंबर को जिला नियोजनालय संयुक्त श्रम भवन आईटीआई कैंपस में सुबह साढ़े दस बजे से शाम 4 बजे तक रोजगार मेला का आयोजन किया जा रहा है, जिसमें 150 बेरोजगारों को रोजगार उपलब्ध कराया जाएगा। ऐसे में अगर हम इसमें भाग लेने वाले इच्छुक अभ्यर्थियों के शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो 12वीं पास होने वाले अभ्यर्थी को 3 साल की ट्रेनिंग डिप्लोमा और आईटीआई स्टूडेंट्स को 2 साल का डिप्लोमा कोर्स कराया जाएगा। बता दें कि यह कैंप सिर्फ पुरुष अभ्यर्थी के लिए लगाया जाएगा।
बारिश के दौरान किसी भी आपातकालीन सहायता के लिए इस नंबर पर करें संपर्क। बिहार सरकार के आपदा प्रबंधन विभाग के द्वारा आईपीआरडी बिहार पर पोस्ट शेयर कर यह जानकारी दी गई है कि गरज के साथ तूफान और आकाशीय बिजली के दौरान अपना बचाव कैसे किया जाए। बता दें कि दी गई जानकारी के अनुसार यदि आप बाहर हैं और नजदीक कोई सुरक्षित स्थान नहीं है तो तुरंत पहाड़ियों, पर्वत श्रेणियां, चोटियों जैसे ऊंचे क्षेत्रों से दूर हो जाएं। इसके अलावा तालाबों, झीलों और अन्य जल स्रोतों से तुरंत बाहर और दूर हो जाएं। जमीन पर सपाट न लेटे, पेड़ों के नीचे और विशेष रूप से पृथक पेड़ों के नीचे आश्रय न ले। फोन, बिजली, धातु की बाड़, पवन चक्कियों आदि से दूरी बनाकर रखें। वहीं इस तरह के मौसम के दौरान किसी भी आपातकालीन सहायता के लिए आपदा प्रबंधन विभाग के हेल्पलाइन नंबर शून्य छह एक दो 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 नौ चार दो शून्य चार या शून्य छह एक दो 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 नौ चार दो शून्य पाँच या टोल फ्री नंबर एक शून्य सात शून्य पर संपर्क कर सकते हैं। इसके अलावा आपदा प्रबंधन विभाग के राज्य आपातकालीन संचालन केंद्र पर भी संपर्क किया जा सकता है। बिहार को आज मिली दूसरी वंदे भारत ट्रेन। आज यानी कि 24 सितंबर को बिहार को उसका दूसरा वंदे भारत ट्रेन मिल चुका है। बता दें कि आज दोपहर साढ़े बारह बजे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से पटना हावड़ा Vande Bharat Express समेत कुल नौ वंदे भारत ट्रेन को हरी झंडी दिखाई गई। बता दें कि इसको लेकर पटना जंक्शन पर ग्यारह बजे से समारोह का आयोजन किया गया था। वहीं अब यह वंदे भारत ट्रेन पटना से हावड़ा के बीच की पाँच सौ बत्तीस किलोमीटर की दूरी को छह घंटे पैंतीस मिनट में तय करेगी, यानी कि अन्य ट्रेनों की तुलना में इससे करीब एक घंटे तीस मिनट यात्रा का समय कम लगेगा। अगर उसके किराए की बात करें तो यात्रियों को एग्जीक्यूटिव चेयर कार का किराया दो हजार पचास रुपए देना होगा, जबकि कैटरिंग शुल्क के साथ यह किराया दो हजार सात सौ तेईस रुपए रखा गया है। वहीं वातानुकूलित चेयर कार का किराया एक हजार एक सौ साठ रुपए और कैटरिंग शुल्क के साथ एक हजार पाँच सौ पाँच रुपए तय किए गए हैं। बता दें कि यह ट्रेन बुधवार को छोड़कर सप्ताह में छह दिन चलेगी। पूर्णिया में भारी मात्रा में शराब के साथ तस्कर गिरफ्तार। बिहार में पूर्ण रूप से शराबबंदी है, इससे तो हम सभी वाकिफ हैं, लेकिन इसके बावजूद भी आए दिन हमें शराब तस्करी से जुड़े मामले सुनने को मिलते रहते हैं। हालांकि इन पर नकेल कसने के लिए उत्पाद विभाग की ओर से जीतोड़ कोशिश की जा रही, लेकिन इसके बावजूद भी इन मामलों में कुछ खास कमी देखने को नहीं मिल रही, बल्कि उल्टा शराब तस्कर आए दिन शराब तस्करी के लिए नए नए तरीकों का निजात करते हुए पाए जा रहे हैं। बता दें कि ताजा मामला पूर्णिया का है, जहाँ पुलिस के द्वारा गुप्त सूचना के आधार पर एक मालवाहक ऑटो से विदेशी तिरासी दशमलव एक सात पाँच लीटर विदेशी शराब बरामद किया गया है और साथ ही एक तस्कर की भी गिरफ्तारी की गई है। बता दें कि बरामद किए गए शराब की कीमत करीब डेढ़ लाख रुपए की बताई जा रही है। बता दें कि इस बात की जानकारी सदर थाना के इंस्पेक्टर मनोज कुमार के द्वारा दी गई है। उन्होंने बताया कि मालवाहक ऑटो की पहचान और तस्कर की गिरफ्तारी के लिए एक विशेष पुलिस टीम का गठन किया गया था। बिहार के सभी नौ कमिश्नरी में जल्द खुलेगा आईसीसीसी सेंटर। एडीजी सुधांशु कुमार के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार यातायात से जुड़ी समस्या समेत अन्य कई मामलों के निदान के लिए स्मार्ट सिटी के तहत राज्य के नौ कमिश्नरी में इंटीग्रेटेड कमांड सेंटर जल्द ही शुरू किए जाएंगे। बता दें कि वर्तमान में राज्य के चार महानगरों में आईसीसीसी कार्यरत है। ऐसे में अब यातायात से जुड़ी समस्या को देखते हुए अन्य नौ डिविजनल हेडक्वार्टर में भी आईसीसीसी का काम शुरू किया जाएगा, जिसकी तैयारी की जा रही है। मालूम हो कि इस संबंध में गृह विभाग को प्रस्ताव भेज दिया गया है और वह अंतिम चरण में है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यातायात नियमों का पालन करने को लेकर और, उस, और उसमें सुधार लाने के लिए इंटीग्रेटेड कमांड सेंटर का निर्माण कर शहर के अलग अलग जगहों पर सीसीटीवी कैमरे लगाए गए हैं, जिससे कि इन समस्याओं का निदान किया जा सके। औरंगाबाद आएंगे बहुचर्चित क्रिकेटर ishan किशन। भारतीय क्रिकेट टीम के बहुचर्चित युवा क्रिकेटर ishan किशन के पिता प्रणव पांडे उर्फ चुन्नू बाबू के द्वारा दाऊदनगर के भगवान प्रसाद शिवनाथ प्रसाद बीएड कॉलेज में सत्र 2020-22 के स्टूडेंट्स के विदाई समारोह में यह घोषणा की गई कि क्रिकेटर ishan किशन 2023 के आईसीसी क्रिकेट वर्ल्ड कप के तेरहवें संस्करण को खेलने के बाद औरंगाबाद जिले के दाऊदनगर जरूर आएंगे। दरअसल कॉलेज के छात्रों के द्वारा आग्रह करने पर ishan किशन के पिता के द्वारा कहा गया कि 2023 का वर्ल्ड कप 5 अक्टूबर से आरंभ हो रहा है, जिसका फाइनल 19 नवंबर को होगा। ऐसे में फाइनल खेलकर लौटने के बाद ishan यहां जरूर आएंगे। उन्होंने कहा कि वर्ल्ड कप समाप्त होते ही ishan किशन के यहां आने की तारीख भी बता दी जाएगी। दुर्गा पूजा पर यात्रियों की सुविधा के लिए रेलवे चलाएगी स्पेशल ट्रेन। रेलवे की ओर से दुर्गा पूजा में यात्रियों को होने वाली परेशानियों को देखते हुए उत्तर रेलवे दरभंगा दुराई के बीच स्पेशल ट्रेन के परिचालन का निर्णय लिया गया है। बता, बता दें कि 7 अक्टूबर से 9 नवंबर तक प्रत्येक शनिवार को शून्य पाँच पाँच तीन सात दरभंगा दुराई पूजा स्पेशल ट्रेन का परिचालन किया जाएगा, जो कि दरभंगा से दोपहर एक पंद्रह बजे प्रस्थान करेगी और दूसरे दिन रात्रि में दस तीस बजे दुराई पहुंचेगी। वहीं वापसी में गाड़ी संख्या शून्य पाँच पाँच तीन आठ दुराई दरभंगा पूजा स्पेशल ट्रेन आठ अक्टूबर से दस सितंबर तक प्रत्येक रविवार को चलेगी, जो दुराई से रात ग्यारह पैंतालीस बजे प्रस्थान करेगी और यात्रा के तीसरे दिन सुबह छह पचास बजे दरभंगा पहुंचेगी। इस दौरान यह दोनों ट्रेन सीतामढ़ी, बैरगनिया, रक्सौल, नरकटियागंज, कप्तानगंज, गोरखपुर समेत करीब डेढ़ दर्जन स्टेशनों पर रुकेगी। मौसम विभाग ने बताया बिहार में कब से साफ होगा मौसम। बिहार में एक बार फिर से मानसून सक्रिय हो गया है। पिछले कुछ दिनों से हो रही बारिश से तापमान में गिरावट दर्ज की गई है। बता दें कि दक्षिण पश्चिम मानसून के सक्रिय होने से पूरे बिहार में लगातार बारिश हो रही है। पिछले 24 घंटे में करीब 70 मिलीमीटर औसत बारिश रिकॉर्ड दर्ज किया गया है। वहीं अब मौसम विभाग की ओर से जानकारी दी गई है कि बारिश का दौर कब तक जारी रहेगा। बता दें कि विभाग के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार आज यानी कि 24 सितंबर को मध्यम बारिश व 25 से 26 सितंबर के बीच हल्की बारिश की संभावना है। इस दौरान पूर्व हवा 12 से 18 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चलती रहेगी और जिले का तापमान सामान्य रहेगा। विभाग के अनुसार पूर्णिया समेत आसपास के जिलों में अगले 48 घंटे तक बारिश की संभावना बनी हुई है। वहीं मौसम विशेषज्ञों की माने तो अगले तीन दिनों तक हवा के साथ बारिश की गुंजाइश बनी हुई है, जबकि इस दौरान आसमान में बादल छाए रहेंगे और तापमान में भी गिरावट के आसार हैं। राष्ट्रीय पुरस्कार प्राप्त शिक्षक बताएंगे पढ़ाने के बेहतर तरीके। बिहार सरकार के शिक्षा विभाग के द्वारा सभी जिला शिक्षा पदाधिकारी को ऐसे शिक्षकों का समूह तैयार करने का निर्देश दिया गया है जिन्हें राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया हो, ताकि वे अपने अनुभव अन्य शिक्षकों के बीच साझा कर सके और प्रदेश के सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चों को गुणवत्तापूर्ण शिक्षा देने के लिए शिक्षकों को प्रेरित कर सके। बता दें कि इन शिक्षकों के समूह को प्रोफेशनल लर्निंग सर्कल नाम दिया गया है, जो विभिन्न स्कूलों में विजिट कर अपने अनुभव को साझा करेंगे।
इसके लिए एक वेबसाइट भी बनाई गई है जो कि भारत सरकार द्वारा राष्ट्रीय पुरस्कार प्राप्त शिक्षकों से संबंधित website U R L dot H T T P colon slash slash national awards to teacher dot education dot G O V dot in है। मालूम हो कि इस वेबसाइट पर वर्ष 2018 से आगे के राष्ट्रीय पुरस्कार प्राप्त शिक्षकों का विवरण उपलब्ध है। इन राष्ट्रीय पुरस्कार प्राप्त शिक्षकों के साथ 30 से 40 शिक्षकों का समूह बनाकर प्रोफेशनल लर्निंग सर्कल बनाया जाएगा। बिहार में डेंगू के मरीज पहुंचे 4000 के पार। बिहार में डेंगू के मामलों में लगातार बढ़ोतरी होती जा रही है। इसको लेकर स्वास्थ्य विभाग भी पूरी तरह से अलर्ट मोड में है। बता दें कि शनिवार को राज्य में कुल 335 डेंगू के नए मरीज मिले हैं, जिसके बाद अब तक राज्य में डेंगू के मरीजों की कुल संख्या चार हजार एक सौ अड़सठ हो गई है, जिसमें से केवल सितंबर महीने में तीन हजार आठ सौ तिरानवे मरीज मिले हैं। बता दें कि स्वास्थ्य विभाग के अनुसार भागलपुर में 20, सारण में 18, मुंगेर व नवादा में 17-17 और वैशाली में 13 मरीज मिले हैं। वहीं अगर बिहार की राजधानी की पटना की बात करें तो बीते दिन यहाँ डेंगू के कुल तिरानवे नए मरीज मिले हैं, जिनमें से सबसे अधिक पाटलिपुत्र आंचल में तिरालीस हैं। वहीं अब डॉक्टर के द्वारा बताया गया है कि पिछले दो दिनों की बारिश से शहर के कई इलाकों में जल जमाव हो गया है। ऐसे में डेंगू का प्रकोप और बढ़ने की आशंका है। जातीय सर्वे को लेकर राहुल गांधी से सुशील मोदी का सवाल। बिहार के पूर्व उप मुख्यमंत्री और बीजेपी के राज्यसभा सांसद सुशील कुमार मोदी के द्वारा जातीय जनगणना को लेकर राहुल गांधी से सवाल करते हुए कहा गया कि जिन राज्यों में कांग्रेस की सरकार है वहां जातीय सर्वे क्यों नहीं कराया गया। उन्हें बताना चाहिए कि 2015 में कांग्रेस की सिद्धारमैया सरकार ने कर्नाटक में जो सर्वे करवाया था उसकी रिपोर्ट अब तक क्यों जारी नहीं की गई है। 2010 में यूपीए सरकार के गृह मंत्री पी चिदम्बरम के द्वारा संसद में कहा गया था कि देश भर में जातीय जनगणना करना व्यवहारिक कारणों से संभव नहीं है। वहीं उन्नीस सौ इक्यावन में नेहरू सरकार के द्वारा नीतिगत निर्णय लिया गया था कि राष्ट्रीय स्तर पर जनगणना के दौरान केवल अनुसूचित जाति जनजाति के आंकड़े जुटाए जा सकते हैं। उन्होंने कहा कि बिहार में जातीय सर्वे का काम जब पूरा हो चुका है तब सरकार बताए कि इसकी रिपोर्ट कब जारी करेगी। राहुल द्रविड़ के बेटे समित का टीम में हुआ सिलेक्शन। दो सीजन भारतीय टीम के मुख्य कोच और पूर्व बल्लेबाज राहुल द्रविड़ के बड़े बेटे समित का चयन हैदराबाद में 12 से 20 अक्टूबर तक आयोजित होने वाले वीनू मांकड़ टूर्नामेंट के लिए कर्नाटक की अंडर 19 टीम में किया गया है। बता दें कि इससे पहले समित कर्नाटक की ओर से अंडर 14 क्रिकेट टूर्नामेंट खेल रहे थे। समित अपने आक्रामक बल्लेबाजी के कारण जाने जाते हैं। इसके अलावा उनकी गेंदबाजी भी अच्छी है। मालूम हो कि वीनू मांकड़ टूर्नामेंट में कर्नाटक की टीम धीरज गौड़ की अगुवाई में खेलने उतरेगी, जबकि ध्रुव प्रभाकर टीम के उप कप्तान होंगे। इस टीम में समित के साथ कई प्रतिभाशाली खिलाड़ी हैं जो टूर्नामेंट में अपनी छाप छोड़ने के लिए उत्सुक हैं। जानिए आज बिहार में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। बिहार में आज यानी रविवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव दो चार रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव नौ आठ रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव सात शून्य रुपए प्रति लीटर है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात एक रुपये और डीजल पंचानवे दशमलव तीन नौ रुपये प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल कीमत एक सौ आठ दशमलव पाँच छह रुपये और डीजल कीमत पंचानवे दशमलव दो पाँच रुपये प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल कीमत एक सौ आठ दशमलव छह एक रुपये और डीजल कीमत पंचानवे दशमलव तीन एक रुपये प्रति लीटर है। बता दें कि बिहार में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव तीन पाँच रुपये प्रति लीटर और डीजल पंचानवे दशमलव नौ नौ रुपये प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है गुनर शर्मा, रामनबी मांझी, नुन्नू गोलू कुमार, राजकिशोर महतो, मोहम्मद सकीर हुसैन, भान प्रकाश मौर्य, अमित कुमार, मोहम्मद फहीम, राजकुमार, नौशद अंसारी, अर्जुन राम, बाबूलाल मरांडी, अमित कुमार, अंशु प्रिया, धनंजय कुमार, रंजीत मिश्रा। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके क्षेत्र में बारिश की क्या स्थिति है? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हो तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।